नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सभी का खैर मकदम करती हूं। कहते हैं कि राजनीति में संकेतों का बड़ा असर होता है। बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जो कहनी नहीं पड़ती, लेकिन संकेतों के जरिए वो पूरी की पूरी बात कह दी जाती है। और यही संकेत अयोध्या में लगी raj thakre की होर्डिंग्स कह रही हैं, जिन पर बड़े-बड़े अक्षरों में लिखा है, राज तिलक की तैयारी करो, आ रहे हैं भगवाधारी। और राजनीतिक गलियारों में अब चर्चा शुरू हो गई है। अयोध्या में लिखा ये दो लाइन का संदेश महाराष्ट्र की राजनीति में अपना असर दिखाने वाला है, क्योंकि महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना सुप्रीमो raj thakre 5 जून को अपने परिवार के समेत अयोध्या में आ रहे हैं। कहने को तो वो उनका जो विजिट है अपने परिवार के संग राम जन्मभूमि में रामलला और हनुमानगढ़ी में दर्शन और पूजा करने के लिए है, लेकिन बात इतनी नहीं है। ऐसा भी सोचा जा रहा है कि raj thakre अयोध्या आकर के जो संदेश देने वाले हैं उसका सीधा असर महाराष्ट्र की राजनीति पे पड़ने वाला है। raj thakre अयोध्या से जो मास्टर स्ट्रोक खेलने वाले हैं उससे महाराष्ट्र में कई राजनीतिक समीकरण बन भी सकते हैं और बिगड़ भी सकते हैं। raj thakre की होर्डिंग्स में एक शब्द जो है वो बहुत मायने रखता है, वो है भगवाधारी। ऐसे में महाराष्ट्र की राजनीति में जिस संदेश को देने के लिए raj thakre अयोध्या आ रहे हैं उसकी सबसे बड़ी और अहम कड़ी सबसे बड़े भगवाधारी और यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। raj thakre का यूपी के मुख्यमंत्री से मुलाकात करना भी लगभग तय है, क्योंकि उनके प्रोग्राम में उनसे मुलाकात का जिक्र है। मुख्यमंत्री योगी से मुलाकात और अयोध्या से दिया जाने वाला संदेश raj thakre की राजनीति में कई बदलाव लाएगा। इसके जरिए वह न सिर्फ मराठी मानुष बल्कि बाला साहब ठाकरे के ज़माने के कोर वोटर को अपना संदेश पहुंचाना चाहते हैं। तो इसको इस तरीके से भी आप समझ सकते हैं कि जो बाला साहब ठाकरे का जो वोटर है उसको वो अपनी ओर आकर्षित करना चाह रहे हैं। इसी संदेश के जरिए raj thakre महाराष्ट्र की राजनीति में, में न केवल अपनी खोई हुई ज़मीन को पाना चाहते हैं, उसे मजबूत करना चाहते हैं, बल्कि नए समीकरणों के साथ एक बार फिर से राजनीति का तिलक करना चाहते हैं। तो दोस्तों, ये थी rajthakre से जुड़ी हुई एक ताज़ा जानकारी। मैं आपसे फिर मिलती हूँ किसी और कंटेंट के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। और हाँ, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अपनी राय मुझे ज़रूर दीजिएगा मेरे कमेंट सेक्शन में। जय हिंद, जय भारत।